अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel simple beauty secrets. मेरी जो आज की वीडियो है, ख़ास तौर पर मेरी एक सब्सक्राइबर है जिन्होंने मुझे कमेंट किया। उनका कमेंट कुछ यूँ है, मेरी स्किन बहुत आ, मेरी स्किन सेंसिटिव टू कॉम्बिनेशन है, स्किन स्किन है, सब कुछ ट्राई किया मगर फेस काला हो गया। पहले रंग सफ़ेद था, मतलब साफ़ था। मैं मार्केट का कुछ भी यूज़ नहीं करती, फिर भी pimples हैं। सो, मैंने उनके लिए ये वीडियो बनाई है, तो आप ध्यान से मेरी वीडियो को देखिएगा और जो मैं आपको बोलूँगी आपने ज़रूर फॉलो करना है। और thank you, आपने मुझ पर भरोसा किया, इंशाल्लाह मैं आपका भरोसा नहीं तोड़ूंगी और जो मैं जो कुछ भी मैं आपको बताऊँगी वो आपने ज़रूर यूज़ करना है। सो, आपने मुझे बताया कि वक्ती तौर पे आपका जो रंग है, जो आप कुछ भी यूज़ करें वक्ती तौर पे ठीक होता है और दोबारा से काला हो जाता है। इसकी कुछ वजूहात हैं। तो ज़्यादा परेशानी की वजह से भी, अगर आप टेंस हैं, परेशानी की वजह से भी ये हो जाता है। स्टमक प्रॉब्लम भी हो, अगर हार्मोनल अनबैलेंस हो तब भी ये प्रॉब्लम होती है। pimples भी आते हैं, बाल भी आते हैं, हेयर ग्रोथ बढ़ जाती है, फेस के जो चिन एरिया है वो ज़्यादा उसका ग्रोथ हो, होती है बालों की। उसके बाद ज़्यादा फास्ट फूड का यूज़ करना, ये जो वजह है, इसी वजह से आपका ये जो प्रॉब्लम हो रही है आपको कि आपका रंग काला हो जाता है, पहले साफ़ था। तो सबसे पहले आपको अपना डॉक्टर से चेकअप करवाएं और मुझे इन्फॉर्म करें। मेरा फेसबुक पे आईडी है simple ब्यूटी सीक्रेट के नाम से, आप मुझे उधर मैसेज कीजिएगा पर्सनली, तो मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो कुछ चीज़ें मैं आपको ज़रूर बताऊँगी जो आपने करनी है, इससे आपका कलर फेयर भी होगा और साथ ही साथ जो है आप अपना चेकअप करवाएं और मुझे बताएं कि क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने क्लींजिंग मिल्क बनाना है, आपने अपनी स्किन को क्लीन करना है। अगर वो क्लींजिंग मैं आपको भी बताती हूँ, अगर उसके बाद आपके pimples निकलते हैं तो इसको घबराने की कोई बात नहीं है। जो भी स्किन में डर्ट जमा हुआ है वो निकलेगा pimples की सूरत में, सो आपने टेंशन नहीं लेनी। तो बहुत ही simple सी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊंगी, दो रेमेडीज़ बताऊंगी। इसके बाद एक नाइट क्रीम है, वो अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बहुत ही बेस्ट जो है नाइट क्रीम बताऊंगी, तो वो भी आप यूज़ कीजिएगा। वैसे भी मेरी एक नाइट क्रीम जो है वो ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ, अगर आप वो यूज़ करना चाहती हैं उसके भी रिज़ल्ट बहुत अच्छे हैं, आप वो भी यूज़ कर सकती हैं। तो चलिए सबसे पहले क्लींजिंग बनाते हैं, क्लींजिंग मिल्क बनाते हैं। क्लींजिंग मिल्क में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स है, समझ लो दो से तीन हैं।
ये है मिल्क पाउडर, बहुत आसानी से दस रुपये में मिल जाता है, तो ये आपका तकरीबन हफ्ता डेढ़ निकल जाएगा इससे। इसके बाद आपने रोज़ वाटर लेना है। अगर आप चाहें तो रॉ मिल्क भी ऐड कर सकती हैं, अगर नहीं तो रोज़ वाटर, अगर रोज़ वाटर भी नहीं है तो आप प्लेन वाटर ऐड कर सकती हैं, नो इश्यूज़। अगर ये थोड़ा रनी बन जाता है तो इसमें मिल्क पाउडर और ऐड कर लीजिए, कोई मसला नहीं है। लेकिन इसको आप कॉटन की मदद से लगा लीजिएगा। जस्ट ये टू इंग्रेडिएंट्स है। इसमें अगर आप चाहें तो ग्रेसलिन भी ऐड कर सकती हैं। तो ये आपने कैसे यूज़ करना है, सिंपली आपने जो है ये रात को आपने यूज़ करना है सोने से पहले। इसको आपने अच्छे से अपने फेस पे मसाज करना है, या अपने हिसाब से बना लीजिएगा। अगर आप रनी यूज़ कर सकती हैं तो कर लीजिए, नहीं तो इसमें जो है ड्राई मिल्क और ऐड कर लीजिए, कोई इतना इशू नहीं है। तो आपने जो है इसको अच्छे से मसाज करना है तीन से चार मिनट हल्के हाथों से। जस्ट ये जो दो हाथ ये फिंगर्स हैं, इन फिंगर्स से आपने करना है। तो उसके बाद आपने दस मिनट इसको अपने फेस पे लगा रहने देना है। इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है किसी किस्म का भी। तो आपने इसको यूज़ करना है, दस मिनट के बाद आपने इसको वॉश कर लेना है। डेली ये यूज़ करना है। तो ये हो गया। इसके बाद मैं आपके लिए फेस पैक बनाऊंगी जो कि आपने हफ्ते में तीन दफ़ा यूज़ करना है, और उसका भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। तो simple इंग्रेडिएंट्स हैं उसके भी। आपको चाहिए aloe vera gel. Aloe vera gel का आपको पता ही होगा, ये pimples रिमूव करता है, डार्क स्पॉट्स दूर करता है। इसके बाद ये आपके जो स्किन जर्म्स को किल करता है स्किन से, आपकी जो सन टैन हो जाता है उसको भी बहुत आसानी से ये रिमूव कर देता है। इसके बाद हम इसमें यूज़ करेंगे मुल्तानी मिट्टी। इसमें आप मुल्तानी मिट्टी ऐड कर दें। ये फेस पैक आपके लिए बहुत ही बेस्ट है। इसको आपने जब आपने ये यूज़ करना है तो आप जस्ट आपने इसको इसको डेली यूज़ करना है। इसको आपने तीन दिन यूज़ करना है, यानी कि हफ्ते में तीन दिन, एक दिन छोड़ के एक दिन आप यूज़ कर सकती हैं। तो इसके बाद भी आप लगा सकती हैं और पहले भी लगा सकती हैं, आपकी मर्ज़ी। इसके बाद मैं इसमें इसमें ऐड कर रही हूँ पुदीने का रस। इसको मैंने जो पुदीना था उसकी पत्तियाँ उतार ली, उसको मैंने ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया, थोड़ा सा पानी डाल के। उसके बाद इसका मैंने रस जो है वो निकाल लिया। इसको ऐड कर दें। ये भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये हमारी स्किन से pimples को रिमूव करने में बहुत ही अहम है। ये फेस पैक आपके लिए बहुत ही बेस्ट है, आप इसको यूज़ करें, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा इससे। इसको अच्छे से आप मिक्स कर लें।
ये देखिए अच्छा सा फेस पैक आपका रेडी है। ये दो चीज़ें आप करके देखें, और जो मैंने आपको डॉक्टर वाली बात बोली बोली है वो आपने मस्ट करनी है। डॉक्टर के पास जाएं, इनको पूछें कि आपको क्या प्रॉब्लम है हो गई, या जैसे कि आपने मुझे बताया आपका रंग पहले साफ़ था अब ब्लैक हो गया है, तो आपको ये या स्टमक प्रॉब्लम है या फिर हार्मोनल अनबैलेंस है, तो आप जो है ना सबसे पहले डॉक्टर के पास जाएं। और मैंने आपको जैसे बताया फेसबुक पे आपने मुझे बताना है, आप मुझे मैसेज कर दीजिएगा, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और नाइट क्रीम बता चुकी हूँ, मैंने पहले बनाई हुई है, अगर आप वो यूज़ करना चाहती हैं तो वो कर सकती हैं, नहीं तो जो नेक्स्ट वीडियो है इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी नेक्स्ट वीडियो में नाइट क्रीम बनाऊँ आपके लिए अच्छी सी। तो मेरी वीडियो को आपने लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट करना है आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। तो मॉर्निंग का आपने पूछा है, मॉर्निंग में मैंने एक फेस वॉश बनाया हुआ है, आप चेक कर लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, अगर आप चाहें तो वो भी यूज़ कर सकती हैं, उसके भी बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं। और अगर आप वो देख लीजिए। इसके अलावा मैं आपको वैसे भी बता देती हूँ, नीम के नीम के जो फ्रेश पत्ते होते हैं वो आप ले लीजिए, उसको रात को आपने बॉयल करना है पानी में, एक कप पानी में या एक गिलास पानी में, उसको आप रात भर के लिए छोड़ दें और सुबह उसी से आप जो है फेस वॉश कीजिए, इंशाल्लाह आपकी ये प्रॉब्लम जल्द अज़ जल्द हल हो जाएगी। इसके अलावा अपनी डाइट का ख्याल रखें, कम से कम आठ से नौ ग्लास आपने पानी ज़रूर पीना है, फास्ट फूड का यूज़ कम कीजिए और इसके अलावा ऑयली चीज़ें भी कम थोड़ा कर दीजिए कुछ दिनों के लिए, ताकि आपको अच्छे रिज़ल्ट मिले। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जो मेरे वीडियोस को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं। मैं इंशाल्लाह बहुत अच्छी अच्छी रेमेडीज़ जो simple भी होंगी, जो इफ़ेक्टिव भी होंगी, वो मैं लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।